देखे ये ग्लोबल इंवेस्टर सम्मीट जो हमने करने का और इसका सम्मेलन देहरादून मायवजित करने का काम आगे बढ़ाया है उसके तहट पहले हम लोग डंदन में और लंदन, बर्मिंगम और दिल्ली में और अभी दुबई और आबुदावी में पिछले तीन दिनों से लगातार विविन्न विविन्न निवेसक सम्मू से मिले हैं जिसमें परिटन के छेतर में हैं, स्वास्त के छेतर में, सिक्षा के छेतर में और बहुत सारे इन सभी फार्मा के छेतर में बहुत सारे निवेसकों से हमारे करार भी हुए हैं और बहुत से बात भी हुई है सभी से बात करने के बाद एक बात जो हम लोगों को कहीं न कहीं उत्साब परदान करती है कि हमारा काम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है लोग उत्राखंड आने के लिए लोगों के अंदर एक मन में आकर्षण भी है उनकी चाहद भी है कि उत्राखंड में अपना उध्योक और निवेश करना चाहते हैं और हजारो करोड के निवेश हमको इस यात्रा में भी उनके साथ करार के रूप में प्राप्त हुए हैं और बहुत सारे प्रस्ताव भी मिले हैं और निकट भुष्चे में हम देश के अन्य सहरों में भी इस प्रकार के निवेश कुण के साथ संबाद करने वाले हैं रोड सो करने वाले हैं और ये काम हमारा निरंतर्ता से चलेगा हमारा इस बार पूरा ध्यान पूरा फोकस है कि हम जब तक हमारा ये सम्मेलन आयुजित होगा 8 और 9 दिसंबर को उससे पहले जो करार हैं उन सभी को धरातल पर उतारें उसकी ग्राउंडिंग करें और उसको ले निवेसकों के द्वारा हमें हमारे साथ करार हुए हैं और प्रस्ताव आये हैं उन सभी का हम आकलन करने के बाद आगे बढ़ेंगे कि उत्राखंड राजजी के लिए कौन से उप्योगी हैं कौन से लॉंग टर्म में फाइदे मन्द हो सकते हैं और जो हमको निवेसके साथ साथ उत्राखंड के अंदर रोजगार को भी जुटाने का काम करें वहां के लोगों की आजिवका को भी बढ़ाने का काम करें हमारा जो प्रात्मिक सेक्टर है उस प्रात्मिक सेक्टर को मजबूत करने में या उसको आगे बढ़ाने में उसको सहयोग प्रदान करेंगे हम प्रात्मिक्ता के अधार पर प्रोच्सान करेंगे और पहले भी हमने जो नीतियां बनाई हैं वो सब निवेशकों के उद्योक समूव के सभी के हितों को ध्यान में रखकर उसको बनाया भी है और जहां जरुवत थी उसको संसोधन भी किया है और आगे भी करेंगे सर निर्माणा धिन मंदिर को भी देखने आप पहुंचे हुए थे और UAE जैसे वहां पर हिंदु मंदिर का बनना कैसा आपको लगा और किस तरह इनेट एक्सपरियेंस लागे UAE में 27 एकड भूमी पर और हजारों करोड से लोगों के सयोग से जो मंदिर वहां पर आपुधावी में निर्माण हो रहा है निश्यत रूप से वो एक बहुत बड़ा हमारा धर्म का इस्तान बनने वाला है बहुत बड़ा उज्जिस्तान बनने वाला है वो बहुत ही गौरवानित करने वाला चण था जब मैंने भी उस निर्माणाधीन मंदिर में जहां पूरे विश्चु के हिंदू सनातन को मानने वाले धर्म पर भगवान पर आस्ता रखने वाले लोग आएंगे तो हमने भी छोटा सा युगदान एक सिला के रूप में वहाँ पर किया है उस मंदिर को देखा है जिस प्रकार से साइंक तुराज अमिरात के साथ राज्ये हैं उसी प्रकार से साथ सिकर भगवानों के नाम पर अलग-अलग एक ही इस्तान पर उनको इस्तापित किया जा र सरिष्ट भारत आज दुनिया के अंदर जो भारत का मान सम्मान और बैस्वी क्रूप से पहचान बढ़ रही है और हमारे प्रधान मंत्री जी का जो विश्व के अंदर अनेकों देशों में जो उनकी स्विकारता बढ़ी है और उसी का प्रेडाम है कि उस आबुदावी में हिंदू मंदिर के निर्मान और उसके पहले दिन जब वहाँ पर उसका सिलानियास हुआ था तो यूई सरकार के तीन-तीन मंत्रियों ने भी आकर वहाँ पर उसमें योगदान दिया है निश्चित रूप से आदनी प्रधान मंत्री जी का भी इसमें बहुत बड़ा योगद क्याए विवस्ता पर विश्वास रखते हैं उनको कभी इस प्रकार की बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि देश के अंदर अब तुष्टी करण नहीं होता है मोदी जी के सासनकाल में 2014 के बाद देश के अंदर सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबके प्रियास के अधार पर काम हो रहा है अब तुष्टी करण नहीं बनकी संतुष्टी करण पर काम हो रहा है सर एक सवाल हो है चुनाव है पाँच राज्यों में और जैसे कि देख रहे जो आई एंडी गटवंदन बना है वहां जो उनके प्रतियाशी उतारे जा रहे हैं वहां अन्य विपक्षी दल भी जो उनका सहयोगी दल कह सकते हैं वो भी अपने कैड़िड उतार रहा है ऐसे में क्या लग रहे हैं कि एक चबी देखने के लिए मिल रही है कि आई एंडी गटवंदन आगे चल पाएगा कि नहीं चल पाएगा तेखें आई एंडी गटवंदन जिसके मूल में केवल और केवल अपने राज्यों की सरकारों का अस्थित्तों बचाना अपने परिव चुकी है और आने वाले जो पांश राज्यों के चुनाओं है उसमें सभ में भारती जल्टापाटी और अब मैं विदेश की धरती से आकार कह सकता हूं कि double انजन आज समय की भी मांग है राज्यों की भी मांग है और देश की भी मांग है इसलिए लोग डबल इंजन की सरकार चुनेंगे और दिल्ली में मोदी जी के नितुत्तों में सरकार चल रही है आगे भी चलनी है इसलिए राज्यों की सरकार भी वही बनाएंगे कल मोदी के अविलेट में बड़ा एम फैसला लिया गया है जो रवी फसले है उन पे 7 फिसदी MSP कर दिया गया है उत्राखंड वासी को कितना लाब इससे मिलेगा देखे मोदी जी के हर फैसले में देश के जनजन का कहीं न कहीं उनके लिए उसमें सोचा जाता है और समाज में अंतिम छोर में खड़े हुए गति को नियोजनाओं का लाब मिले और इस योजना का भी लाब निश्चित रूप से देश के और उत्राखंड के